लॉकडाउन के चलते राज्य सरकार ने सभी निजी स्कूलों के लिए गाइडलाइन जारी की है, जिसके तहत निजी स्कूल तीन महीने तक कोई फीस नहीं वसूल करेंगे। लेकिन शिक्षा नगरी Kota में निजी स्कूल खुलेआम राज्य सरकार के आदेशों की धज्जियां उड़ाकर बच्चों के परिजनों से फीस की मांग कर रहे हैं। ऐसे में पूर्व विधायक भवानी सिंह ने प्रेस वार्ता आयोजित कर इस पूरे मामले का खुलासा किया है। पूर्व विधायक ने कहा कि Kota शहर में करीब सत्रह स्कूल ऐसे हैं जिन्होंने छात्रों से ऑनलाइन फीस वसूलना शुरू कर दिया है। वहीं अभिभावकों को फीस न देने पर छात्रों का नाम काटने की धमकी दी जा रही है, जिसके चलते भवानी सिंह राजावत ने शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा को इस पूरे मामले से अवगत कराया है। वहीं शिक्षा मंत्री ने इस पूरे मामले में कार्रवाई का आश्वासन दिया है।